सुबह का समय है और अभी सभी सो रहे हैं, तो चलिए देखते हैं सभी क्या करने वाले हैं आज।
अरे सुबह सुबह टहलने का बात ही कुछ और होता है। बहुत ही ताजगी महसूस हो रही है सुबह सुबह टहल कर आने में, बहुत ही ज़्यादा आनंद आ रहा है।
अरे ये क्या, अभी तक सभी सो रहे हैं। आज इन सभी को व्रत भी तोड़ना है और ये सब इतनी देर तक सोएंगे तो खाना कौन बनाएगा। अरे ओ मम्मी, अभी तक सो रही है, जल्दी से जग जाइए मम्मी, जगिए ना मम्मी। अरे मम्मी अभी तक सो रही है, जल्दी से जग जाइए मम्मी। अ, अरे सुबह हो गई। अरे आज तो बहुत सारे पकवान बनाना है और मैं अभी तक सो रही हूँ। अरे कैसे होगा फिर, अभी मैं सभी को जगाती हूँ और लगता है सभी की आंख पर मुझे पानी छींटना पड़ेगा। अरे कार्तिक जी, आप इतनी सुबह सुबह कहाँ गए थे और आप खाना की क्यों चिंता कर रहे हैं? वो मैं बना दूंगी, सभी उपवास रखे हुए हैं तो आज मैं ही खाना बना देती हूँ, आप चिंता मत कीजिए।
हाँ चाची जी, वो बात तो है, लेकिन सभी को जग जाना चाहिए क्योंकि सभी को स्नान भी तो करना होगा ना।
हाँ अभी मैं जगाती हूँ, अभी मैं तालाब से पानी लेकर आती हूँ और सभी की आंखों पर छींटे मारती हूँ, तभी सब जगेंगे। वो रही बर्तन, अभी मैं पानी भर लेती हूँ उसमें।
अरे जब तक इन लोगों के आंख पर पानी ना छींटो ये लोग तो जगने का नाम ही नहीं लेते। अच्छा रुको, मैं अभी सभी को अचानक नींद से जगाती हूँ, तब सभी को पता लगेगा इतनी देर तक सोने से क्या होगा।
अरे अरे आप लोग तो पानी छींटने से पहले ही जग गए, अच्छा हुआ कि आप लोग जग गए, नहीं तो आज मैं आपके ऊपर पानी ही उझिलने वाली थी। <laughs> चाची जी मुझे तो खांसी आ गई है। हाँ गीता, उपवास रखने से गला थोड़ा बैठ जाता है। अच्छा कोई बात नहीं, मैं जल्दी से जाकर हलवा बना देती हूँ उपवास तोड़ने के लिए। अरे रहने दीजिए चाची जी, मैं जाकर हलवा बना लेती हूँ। नहीं नहीं बेटा, मैं जाकर बना देती हूँ, तू जाके पहले भगवान जी का पूजा कर ले। अच्छा ठीक है मम्मी जी, मैं भगवान जी का पूजा करने जा रही हूँ। जाके पहले स्नान कराती हूँ, उसके बाद हरा साड़ी ही पहन लूंगी।
अरे पायल, तू वहाँ पर खड़ी खड़ी क्या कर रही है? जाकर जरा देख तो हलवा के लिए सूजी रखा है कि नहीं। हाँ मम्मी, मैं अभी जाकर देखती हूँ। तू जाके देख पायल, तब तक मैं जलावन के लिए जाती हूँ। ठीक है मम्मी, आप चले जाइए। अरे ये क्या, घर में मीना आंटी और माया दीदी अभी तक सो रही हैं। अच्छा सोने देती हूँ, नहीं जगाती हूँ इन्हें। यहीं से मैं जलावन लेके जाती हूँ। अरे मुझे तो डर लग रहा है कहीं यहाँ पर सांप न हो। अच्छा पहले मैं आराम से जाती हूँ। चलो अब मैं चलती हूँ, इतना ही जलावन से काम चल जाएगा।
अरे पायल के लिए लड़के भी ढूंढना है, पता नहीं सारे लोग कब जा रहे हैं लड़के को देखने। जल्दी चले जाते तो ज़्यादा अच्छा रहता।
मम्मी इतना आटा सही रहेगा, जरा देखकर बताइए तो। हाँ कार्तिक, इतने में तो काफी पूरियां बन जाएगी। हाँ कार्तिक, इतना ही आटा रहने दो, इतना में काफी पूरियां बन जाएगी। ठीक है मम्मी।
आज मैं बहुत दिनों बाद आटा गूंथने जा रहा हूँ। कितना अच्छा लग रहा है ना, बहुत ही अच्छा लग रहा है आटा गूंथने में। मैं जल्दी से आटा गूंथ देता हूँ तो सभी पूड़ियाँ बना लेंगे जल्दी जल्दी।
अरे मैं उसी वक्त से ढूंढ ढूंढ कर परेशान हो गई, घर में सूजी और चीनी तो है ही नहीं, क्या करूं? मीना आंटी जगिए और जल्दी से बताइए सूजी चीनी कहाँ है, हलवा बनाना है। अरे पायल, वो तो मैं कहना ही भूल गई, परसों बच्चों के लिए हलवा बना दिया था, उसी में सारे चीनी और सूजी खत्म हो गए। तो अब कैसे होगा आंटी जी, उपवास तोड़ने का टाइम भी हो गया है। मैं जल्दी से कार्तिक को बोल देती हूँ सूजी और चीनी लाने के लिए। कार्तिक जी <laughs> अरे वो वो क्या कार्तिक जी आटा गूंथ रहे हैं। <laughs> अरे ये क्या कर रहे हैं दामाद जी, कोई नहीं है क्या आटा गूंथने के लिए जो आप सुबह सुबह आटा गूंथने लगे? मम्मी जी सभी को मिलजुल कर काम करना चाहिए, उससे काम जल्दी हो जाता है। देखिए मैंने आटा अच्छी तरह से गूंथ लिया है। हाँ कार्तिक जी, ये तो काफी अच्छी बात है, लेकिन घर में सूजी और आटा नहीं है, उसके लिए आपको अभी मार्केट जाना होगा। ठीक है मम्मी जी, मैं अभी हाथ धोकर जल्दी से मार्केट चला जाता हूँ। और भी कुछ घटा हुआ है तो जल्दी से देख के बता दीजिए, नहीं तो बाद में फिर से लाना होगा। नहीं नहीं कार्तिक, बस चीनी और सूजी ही लाना है। ठीक है मम्मी जी, अब मैं चलता हूँ, लेकिन आप ये जल्दी से आटा ले जाइए और पूड़ियाँ बना लीजिए, नहीं तो ये खराब हो जाएगा। हाँ हाँ कार्तिक जी, मैं बना लेती हूँ।
इधर गीता पूजा करने के लिए जा रही है।
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय,
धियो यो न प्रचोदयात्। ॐ भूर्भुवः स्वः।
अब मैं मम्मी जी को कह देती हूँ पूजा करके आ जाने के लिए। अरे वाह, इधर तो सारे पकवान बन गए हैं। मुझे लगा कि मैं आऊंगी तो बनाऊंगी। गीता, तुम आ गई पूजा करके। अच्छा ठीक है, अब तुम यहाँ पर बैठो, हम लोग पूजा करने जा रहे हैं। ठीक है मम्मी जी, मैं यहाँ पर बैठती हूँ, आप लोग जाइए।
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।
मम्मी, मैं प्रसाद खाने के लिए कब से इंतजार कर रही हूँ और आप लोग तो हमें दे ही नहीं रहे। अरे बेटा, कुछ क्षण और रुक जाओ, सारे लोग पूजा करके आ जाएंगे तो हम लोग साथ में खाएंगे। ठीक है मम्मी।
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।
चलो मैं सभी के लिए खाना परोस देती हूँ। सभी लोग उपवास तोड़ने के लिए कब से बैठे हुए हैं। सबसे पहले बच्चों को दे देती हूँ, बच्चे भगवान के रूप होते हैं। वाह, कितना टेस्टी प्रसाद है ना। हम्म, बहुत टेस्टी।
चलो अब एक साथ बैठकर उपवास तोड़ते हैं। वाह, कितनी अच्छी पकवानें बनी हैं, सच में ये तो काफ़ी टेस्टी है। हाँ मम्मी जी, आपने हलवा बहुत ज़्यादा अच्छी बनाई है। हाँ गीता, चलो अब अच्छे से खा लो, उसके बाद आराम कर लेना। हाँ मम्मी जी। हे गाइस, ऐसे ही मज़ेदार वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और हाँ, बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ सबसे पहले आपके पास जाए। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नई कहानी के साथ। Bye bye.